हेलो फ्रेंट्स मैसल्फ मिस्टर मिनल आर्पटल वर्किंग असे लेक्चेरर इन मिकेनिकल एंजिनेरिंग डिपार्टमेंट फ्रम वल्लब भुदी पोले टेक्निक नवसारी तोडेया विल दिस्कुस अबाव दी टॉपिक रेफ्रेक्टरी मट्रियल पोर दी सब्जेक्ट म सच्छ अन मेटलर जी सब्जेक्ट कोल 232 1902 सव प्रथमा आपड़े जो इसे रिफ्रेक्ट्रेम yep मट्रियल नी डेफिनेशन Virus ट्रेमक्व produkt 250 व्श होई छे खरान के ceramic material जे छे थे high temperature सहन करी सके शे अवा material जे छे इने furnace छे boiler छे फ्यूज छे रे ज़ेनरेटर्स छे क्रूसीबल्स छे, ड्रायर्स छे, पैरोमेटर ट्यूप्स छे, अने विजा गणाबता एक्विपमेंट्स छे, तो एनी अंदर लाइनिंग माटरियल तरीके यूस करवामा आवशे, रिफ्रेक्टरि माटरियल फरनेस वगेर ना तड़िया पर, साइड पर अने छत मापन गावामा आवे छे, जनेरली आ मटरियल फंदर ऐसी डिगरी सेलसेस चिटलू टेंपरेचर सहन करी सके छे, अने अवा हाई टेंपरेचरे आ मटरियल फ्यूस थता नथी, तो एनी अंदर क्रेक्पान पड़ती नथी, तो रिफ्रेक्टरि माटरियल जे छे ते घन एल्यूम वगेरे जे छे एनो रिफ्रेक्टरेश तरीके यूस करवामावचे अन्य ये यूस कही कही जग्याय करवामावचे तो जेट एंजिन नुकलियर रियक्टर मिसाइल वगेरे माट नवानावा संसोतन करिने विक्सावायला सुद्ध ओक्साइड बोराइड कार्बाइड सलफा अथ्वा नबडा पड़िया सिवाई हाई टेंप्रेचर सहन करिशकवानु छे एतला के हाई टेंप्रेचर परपाण एनी अंदर क्रेकिंग पड़वी नहीं जोई है एनों कंस्ट्रक्शन विक नहीं पड़वू जोई तुटू नहीं जोई है के ए मरियल नबड़ो of good refractory materials तो सारा refractory material माते एनी अंदर त्रों requirement होई जोई जम के refractiveness, second ceramic bond अने third dimensional stability आ त्रों नहीं आप्रेवारा प्रति जोई है refractiveness तो refractiveness कोना कहिशू तो खास service condition माँ deformation थाई नहीं अने नबड़ी पड़े नहीं अने high temperature सहन करी सके तेवी capability एवी समतने refractive नेस केवामावशे औने refractiveness नू माप कड़वामाटे material ना melting point ने अधरभूत गणवामावशे एटले के material केटला degree temperature पर पीगडे शे एना पर अधर राखे छे refractiveness property सेकंद छे ceramic bond तो firing समय एटले के जहरे बठीनी अंदर आपणवे शडगाविये शे ते टाइमे मिक्स्टर ना feasible गटक नू प्रभाही औने थारान समय एटले के एने आपणवे गट बनाविये शे जहरे एने थरवा दईये शे कोई पाण मटरियल होई पिगडेल होई तो एने थारान करिये शे तो ए समय ए गलासी मैट्रिक्स बने शे एने सीरामिक बॉन्ड के वामा होँचे आब आबत हाई टेंप्रेचेर वा उप्योग मा लेवा छता डाइमेंशनल स्टेबिलीटी नो गून धरमा आपशे सीरामिक बॉन्ड रेफ्रेक्टरे नी सीट स्ट्रेंड मा वधारो करे छे लेका कोल्ड स्ट्रेंड नी अंदर वधारो करे छे पण हाई टेंप्रेचेर वा मटरियल नी रेफ्रेक्टिवनेस मा गटारो करे छे जनकाराने सारे रेफ्रेक्टिवनेस मले ए हे तु थी रेफ दाइमेंशनल स्टेबिलीटी कोन गेशूं तो लामबा समय सुधी हाई टेम्परेचर नो सामनो करवा छता पण एना कदमा कोईपण रिते फेरफार न थवा देवाने माटरियल नी केपेबिलीटी अथवाक सम्ता ने डाइमेंशनल स्टेबिलीटी केवामाव छे। हाई टेम्परेचर है फीजीकल अने केमीकल स्टेबिलीटी ए रेफ्रेक्ट रे माटरियल नी बेजिक रेकौायर्मेंट्ट शे। ये फीजीकली पन स्टेबल रेऊ जुए अने केमीकली पन स्टेबल रेऊ जुए। फर्नेशना पार्टस अत्वा एनी अंदर ना कंटेंश जे होई छे ए वजनने गरम होई त्यारे वहन करवानू जड़पी टेंपरेचर ना वधरा के गटड़ा थी जे थर्मल सुक प्रियेत थाईश अत्वा स्ट्रेसिस क्रियेत थाईशे एनो शामनो करवानू एनो कारिया छे रिटेंच्ड माटरीयल तो हाई टेंप्प्रेचर त्रावत गानल प्रवाही एक वागद आपी लिएह जय होग तो तौच ऐना उरिट्नल डायमेंचव। जडवाय रेच न्यलिंच'. अगरीं कहां और रिट्नल और कम्ल packages पसाली वाक्ड आउ जे चे ते किटलीक बहद फेल थाई जाई चे तो एना फेलियर माटेना रिजन्स कया कया चे कराणों कया कया चे तो रिफ्रेक्टिव माटेरियल निस्फड जवाना कराणों causes of failure of refractory तो रिफ्रेक्टिव माटेरियल निस्फड जवाना माटेना गणा कराणों चे जे आपले अई आगर जोईसन् Skill तो refractory material नो lining जे छे एना use देर में high temperature जे temperature नो सम्नो करवानों होई येना मटे पूर्ती क्समतावाडा नहीं होई तो refractory material निसफ़ड जाये छे थोड़ वन रिफ्रेक्टरी लाइनिंग करेला इक्विपमेंट्स जेशे ए जे टेंप्रेचर सुधी यूज करवानों होए एना कता वधर टेंप्रेचर सुधी यूज करवामा आवे तो रिफ्रेक्टरी मटरियल नबडा पड़ी जाई छे अथ्वा तो पीगडी जाई छे परिणा में एक निस फडल जाई छे अनै फोर्थ उसमिय औन यांतरिक आगात मां वधर ओ थता रिफ्रेक्टरी मटरियल निस फडल जाई छे ये तलो के वधर पड़ी एनने गर्मी आपि देवा मा आवे अथवा वधार पड़ी यूज कर oluyor आपि देवां मावे तो पनल़ मुद्धा ओओ तो हीट एनर्जी छे एतला कि उसमा चे कार्ट छे अने एब्रेशन प्रतिरोधक छे तो आब दा गुंदर मां आपने जोईता होई तो एना माटे रेफ्रेक्ट रिश्ण यूज करवो जोई एक रेफ्रेक्ट माट्रियाल हीट एनर्जी ने अटकावी सके छ कार्ट ने आख कावी सके छे अने एब्रेशन प्रतिरोधक माट्रियल छे एन्हों फ्युजन जे छे ते फ्यूजन टेम्प्रेचर हाई होऊ जोई रहाए औप्रेक्ट र परב और आपणया मंखी हे तो हैनी एंदर क्येमीकल रियेक्शन थाव़ोग जोई नई रेफ्रेक्टरिस नो उसमा एक्सपन्सन गुणां के तला के हीट ट्रांस्पर कोफिशन ओछो हो जे हाई टेंप्रेचर सहन करवा साथ है प्रवाही दातुना वजन्न कराने जे डाप बल लागतु हो जे ए डाप बल सहन करे सके एविक सम्ता एनी अंदर हो वी जुए हीट एनरजी औने इलेक्ट्रिकल एनरजी न ओवाहक ताना गुण तर्मो एनी अंदर हो जुए एटले के हीट औने विद्यूतनू ओवाहक हो जुए तो आप बता मुद्धावने ध्यनमा लईने एना योग्ये उप्यों को अईयागर दर्सावेला छे जेमके फायर ब्रिक्स तो फायर ब्रिक्स नो यूज इंडक्शन फर्नेस ना तड़िया पर करवामा वशे जेमा ओपन हर्थ फर्नेस ना सब हर्थ मा ओपन हर्थ फर्नेस ना दर्वाजा पर ओपन हर्थ फर्नेस नी स्पाउट उपर औने डाइरेक्ट आर्क फर्नेस ना स स्पाउट उपर एनो यूस्ट हाई छे सेकंड सिलिका ब्रिक्स तो सिलिका ब्रिक्स नो यूस किया अगल थाई छे तो डायरेक्ट आर्क फर्निस्ट नी दीवाल पर अन्ने छत पर एनो यूस्ट हाई छे जेमकि ओपन हार्थ फर्निस्ट ना मथाड थर्ड वन छे मैगनेसा क्रोम ब्रिक्स तो बेजिक क्यूपोलाना मेल्टिंग जोन नी इंदर येनो यूस करवामा आवचे तो ले नीकल अने तामबाने पीगळवानी डायरेक्ट ओपन हार्थ फर्निस ना उपर ना भागे ये लगळवामा आवे छे फोर्त जो ये आपरे डॉलोमाईट तो ओपन हार्थ फर्निस ना बेकिंग वाटे येनो यूस्ट हाई छे बेकिंग वाटे एतले के डायरेक्ट आर्ख फर्निस नी साइड वाल पर येने लगळवामा आवे छे येना पछे जो ये आपने क्रोम मेगनेसाइट ब्रिक्स तो डायरेक्ट आर्ख फर्निस नी साइड वाल पर एनो यूस्ट हाई छे जेमके ओपन हार्च फरनिस ने साइड वाल पर अने ओपन हार्च फरनिस ना ब्लोक्स अने छेड़ाओ पर यूस्ट हाई छे सिक्स्ट जो इसवाँ आपने हाई एलिमिना फायर क्ले तो नुजल स्टोपर वगेर ना लाइनिंग माटे लेडल्ट रिफ्रेक्टरिस तरीके पने यूस्ट करवामा आवे छे एनने सेवन्थ लास्ट जो इसवाँ आपने मैगनेस साइड तो निकल अने तांबू औनी तांब्रेक्टरden नी बत्ती अनी साइड वाल माटे नो यूस्ट करवामाँच्छे, जेमके स्टील ने पिगडवामाटे नी तांब्रेक्टर रिफ्रेक्पर स्टनी केटा बत्ती होई चे हैं नि अंदर यूस्टताई था यूस्टdatाई चो